नमस्कार, आप सभी को विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। विजयदशमी के अवसर पर श्री राम की एक ऐसी भक्त की कहानी जिन्होंने प्रभु को मीठे फल खिलाने के लिए एक निर्दोष, एक बहुत ही कोमल हृदय से अपनी छवि को प्रस्तुत किया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं mata शबरी की। mata शबरी जो प्रभु श्री राम की अनन्य भक्त हैं। mata शबरी का जन्म आदिवासी भीलपुत्री के रूप में हुआ। देखने में माता बहुत ही साधारण, बहुत ही कोमल थी। इनके पिता ने इनका विवाह निश्चित किया, लेकिन आदिवासियों की प्रथा थी कि किसी भी अच्छे कार्य से पहले उनके यहाँ जानवरों की बलि दी जाती थी। इस प्रथा से mata शबरी अनजान थी। इनके पिता ने एक दिन पहले सौ भेड़ बकरियाँ लेकर घर पर आए। mata शबरी ने भेड़ बकरियों को देखकर पिताजी से पूछा कि भेड़ बकरियाँ इतनी सारी हमारे आँगन में क्या कर रही हैं? पिता ने कहा, शबरी, यह एक प्रथा है जिसके अनुसार प्रातःकाल तुम्हारा विवाह विधि होने से पहले इन बकरियों की बलि दी जाएगी। इस प्रथा के बारे में सुनकर mata शबरी बहुत दुखी हुई और उदास मन से पूरी रात उन बकरियों के पास बैठी रही। उनके मन में अनेक विचार चल रहे थे, जैसे कि वो इन निर्दोष की बलि कैसे दे सकती हैं, अपने विवाह का आरंभ किसी के जीवन से कैसे किया जा सकता है। तभी mata शबरी के मन में एक विचार आया कि अगर वो अपने घर से कहीं चली जाए, ये विवाह ही ना हो, तो इन भेड़ बकरियों की, बेजुबान जानवरों की जान बच सकती है। mata शबरी भली भांति जानती थी कि अगर वह इस तरह घर से जाएँगी तो कभी भी वापस लौटकर नहीं आ पाएँगी। उन्हें घर में वापस स्थान कभी नहीं दिया जाएगा। फिर भी mata शबरी ने निर्दोष जानवरों की जान बचाना उचित समझा। mata शबरी अगले दिन सुबह सुबह अपना घर छोड़कर जंगल की तरफ निकल गईं। घने जंगलों में भटकती रहीं। तब तक उन्हें शिक्षा प्राप्त करने का कोई विचार नहीं था, लेकिन अचानक से mata शबरी के मन में विचार आया कि क्यों ना उन्हें शिक्षा ली जाए। mata शबरी एक आश्रम में पहुँची, जहाँ उन्हें तुच्छ जाति की समझकर दुत्कार कर आश्रम से निकाल दिया गया। mata शबरी भटकती हुई मतंग ऋषि के आश्रम पहुँची और मतंग ऋषि से शिक्षा प्राप्त करने की इच्छा व्यक्त की।
मतंग ऋषि ने शबरी को खुशी के साथ अपने गुरुकुल में स्थान दे दिया, लेकिन अन्य सभी ऋषि मतंग ऋषि का तिरस्कार करके गुरुकुल से चले गए। mata शबरी ने गुरुकुल के आचरण को आसानी से अपना लिया। वो आश्रम की साफ सफाई करती, गौशाला की देखरेख करती, दूध धोना, गुरुकुल वासियों के लिए भोजन बनाना, ऐसे कई कार्य mata शबरी बड़े ही श्रद्धा भाव से करती। लगातार कार्य करते हुए कई वर्ष बीत गए। मतंग ऋषि शबरी की गुरु भक्ति से बहुत प्रसन्न हुए। मतंग ऋषि का शरीर दुर्बल हो चुका था, इसीलिए उन्होंने एक दिन शबरी को अपने पास बुलाया और बोले, पुत्री, मेरा देह अब दुर्बल हो चुका है, इसलिए मैं अपना देह छोड़ना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें एक आशीर्वाद देना चाहता हूँ। बोलो पुत्री, तुम्हें क्या चाहिए? आंखों में आंसू भरकर mata शबरी मतंग ऋषि से कहती हैं कि हे गुरुवर, आप ही मेरे पिता हैं। मैं आपके कारण अभी तक जीवित हूँ, आपके कारण ही मेरा कोई अस्तित्व है। मुझे अपने साथ चलने का आशीर्वाद दें। मैं आपके बिना इस संसार में नहीं रह पाऊंगी। मतंग ऋषि ने कहा, नहीं पुत्री, यह आशीर्वाद मैं तुम्हें नहीं दे सकता। मेरे बाद तुम्हें इस आश्रम का ध्यान रखना है। तुम जैसी गुरु परायण शिष्या को उसके कर्मों का उचित फल मिलना चाहिए। और मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूं कि एक दिन भगवान राम तुमसे मिलने यहाँ जरूर आएंगे और उस दिन तुम्हारा उद्धार हो जाएगा, तुम्हें मोक्ष प्राप्ति होगी। इतना कहकर मतंग ऋषि ने अपनी देह त्याग दी और उसी दिन से mata शबरी हर रोग उठकर बाग जाती, ढेर सारे फूल इकट्ठा करती, सुंदर फूलों से आश्रम को सजाती, क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि भगवान राम किस दिन आ जाएंगे। लेकिन उन्हें अपने गुरुवर के आशीर्वाद पर संपूर्ण भरोसा था। इसीलिए mata शबरी को यकीन था कि एक ना एक दिन प्रभु राम जरूर आएंगे। mata शबरी का सिलसिला चलता रहा। mata शबरी फूल लाती, आश्रम सजाती, फल लाती, प्रभु का इंतजार करती। इसी तरह वह रोज अपना जीवन श्री राम के इंतजार में बिता रही थी। एक दिन शबरी आश्रम के पास तालाब में जल लेने गई। वहीं पास में एक ऋषि तपस्या में लीन थे। उन्होंने जब शबरी को जल लेते देखा तो अछूत कहकर पत्थर मारा, जिससे माता के शरीर से रक्त की बूंदें बहने लगी, उन्हें गहरी चोट लगी।
आसपास जितने भी संत थे, माता को पापी और अछूत कहकर चिल्लाने लगे। ये सब देख माता शबरी रोते हुए अपने आश्रम में चली गई। उसके जाने के बाद ऋषि फिर अपना तप करने लगे। माता शबरी ने बहुत रत्न किए, लेकिन वो जल कई वर्षों तक नहीं बदा। वर्षों के बाद भगवान राम सीता की खोज में जब वहाँ आए, तब वहाँ के लोगों ने भगवान राम को अपने यहाँ आने का आग्रह किया। अपने चरणों के स्पर्श से इस रक्त को पुनः जल में बदल दें, ऐसा सबने प्रभु राम से विनय किया। राम जी उनकी बात सुनकर उस तालाब में गए जहाँ माता शबरी का रक्त पड़ा हुआ था। प्रभु के चरण स्पर्श करते ही वहाँ जल रक्त जल में बदल गया। ऋषिवर, इस तालाब का रहस्य क्या है? प्रभु श्री राम ने आश्चर्यवश वहाँ के ऋषियों से पूछा। तब ऋषियों ने शबरी और तालाब की पूरी कथा बनाई। भगवान, यह उसी शूद्र शबरी के कारण अपवित्र हो गया है। भगवान राम दुखी होकर कहते हैं कि हे गुरुवर, यह रक्त उस देवी का है जिन्होंने अपने हृदय में मेरे शब्दों को रखा है। मुझे घायल कर दिया उनकी भक्ति ने। भगवान राम ने ऋषि से आग्रह किया कि मुझे देवी शबरी से मिलवाने ले चलें। राम का नाम सुनते ही शबरी व्याकुल होकर नंगे पैर तालाब की तरफ दौड़ी चली आई। जब वह तालाब के पास पहुँची, तब तक उसके पैरों की धूल तालाब रक्त जल फिर से निर्मल जल में बदल गया। इस तरह शबरी का इंतजार खत्म हुआ और प्रभु श्री राम ने शबरी को दर्शन दिए। माता शबरी ने बड़े प्रेम से भगवान को झूठे बेर खिलाए। कहते हैं कि शबरी जब एक बेर उठाती, पहले उसको चखती, फिर राम को देती। लक्ष्मण ने उन्हें ऐसा करने से रोका, कहा, भ्राता को झूठे बेर मत खिलाओ। तब राम कहते हैं, लक्ष्मण, ये बेर झूठे नहीं, सबसे मीठे हैं, क्योंकि इनमें प्रेम और प्रभु श्री राम दोनों बसे हैं।
मतंग ऋषि का कथन सत्य हुआ, देवी शबरी को मोक्ष की प्राप्ति हुई। इस तरह भगवान राम और शबरी दोनों गहरे मित्र कहलाए। आज विजयदशमी के अवसर पर mata shabri ki कहानी आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताएँ और आगे ऐसी ही कहानियों के लिए अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें। विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं।